होता क्या है जब ब्लड प्रेशर हाई होता है और लंबे समय तक हाई रहता है तो आपकी खून की नसों में प्रेशर इतना रहता है कि वो उनकी की इलास्टीसीटी उनकी ड्यूरेबिलीटी उनकी एजस्टिबिलीटी इस सब डैमेज और इंटर्नल डैमेज होता है अगर आपके अंदर खून की नसों में कोलेस्ट्रॉल जमा होना है तो वो उस नस में जादा होगा जिसमें लगातार ब्लड प्रेशर जादा है राधर द जाली खून की नस जादा देर ऐसे इसे कड़क है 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 obviously उसमें दिक्कत होगी so इसी वज़े से high BP over a period of time high heart attack के चांस कारण बंदती है so blood pressure कम रखना एक बहुत important step है heart attack को prevent करने में और साथ ही जब heart attack हो जाता है तो blood pressure कम रखने से आपके heart के उपर का pressure because heart has to push against that blood pressure जितना ज्यादा pressure उसके against push करना उतना ही मुश्किल होता है तो वह भी एक मुश्किल task है इसलिए blood pressure को normal रखना जरूरी है normal target होना चाहिए 130 by 90 के नीचे that is should be your target most of the times जाता है जाता है जाता है